उत्तरी इसराइल हर एक मिनट और हर एक सेकंड में हिजबुला के हमलों से जल रहा है। हिजबुला इसराइल पर जमीनी हमला करता है तो ये जंग सीधी आरपार की लड़ाई में जाएगी। लेकिन हिजबुला लगातार अपनी सीमा रेखा पार करके एक कदम आगे जा रहा है। दरसल हिजबुला ने 14 अगस 2024 को उत्री इसराइल पर एक बार फिर से कई सिलसिलेवार हमले किये हैं। हिजबुला का कहना है कि उसने मैतुला साइट पर IDF के एक सर्विलेंस उपकरन को उड़ा दिया है। और इस हमले के बाद करीब 10 बज कर 10 मिनट पर शेतूला के जंगलों में इसराइली सेनुकों के जमावडे वाली जगा पर एक सीधा हमला किया। हिजबुला के मुताबिक 10 बज कर 50 मिनट पर उसने अलबगदादी साइट पर भी सीधा हमला किया। और इसके बाद जिबदीन बैरिक्स पर भी कई गोले और रॉकेट फायर कर दिये जो सीधे अपने टार्गेट पर लगे। आपको बता दे कि हिजबुला ने ये भी दावा किया है कि उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में अल राम्था सैन ने अड़े पर भी कई रॉकेटों से हमला किया है। जिसमें IDF को भारी नुकसान हुआ है। और इस हमले के बाद हिजबुला ने उत्री अभीरिम में एक बड़ा ड्रोन हमला किया। यहाँ पर हिजबुला ने IDF के जमावडे वाली जगा पर काई ड्रोन एक साथ फायर कर दिये। और इसके अलावा किरियत शमोना सेटल्मेंट में भी हिजबुला ने कत्यूशा रॉकेट्स का एक पूरा जथा फायर किया है। और इस्राइली न्यूस चैनल 12 ने भी इस हमले की पुष्टी की है। चैनल 12 का कहना है कि रॉकेट दक्षनी लेबनान से आये थे जो एक बस्टेंड के पास आगिरे जिसकी वजह से यहां पर आग लग गई। महिकरियत शमूना के मेयर अविचा इस्टरन ने लोगों से कहा कि वो अगले आदेश तक नजदी की सुरक्षित जगा पर चले जाएं। लेकिन इन हमलों के बीच इसराइल की नॉर्दन कमांड के अधिकारियों का कहना है कि हिजगुला उत्री बॉर्डर पर जमीनी घुस पैट के लिए ट्रेनिंग कर रहा है। इसको लेकर इसराइली नूज चैनल वला ने आईडियफ के अधिकारियों के हवाले से अपनी रिपोर्ट में कहा कि हिजगुला के उत्री इलाके में जमीनी हमला करने की संभावना पहले से कहीं ज्यादा हकी कर नजर आती है। नहीं कर रहा है तो वो बहुत बड़ी गल्ती और वहम में है।